नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका To The Point YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में समझेंगे NCERT Class 6 का ज्योग्राफी Part-2। अगर आपके आसपास अवेलेबल हो तो आप पेन और पेपर लेकर वीडियो के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारे पार्ट 1 के होमवर्क या प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन कहता है, If it is 2 PM in the Greenwich, then what is the time at 60 degree west longitude? अब सबसे पहले इसको समझते हैं क्वेश्चंस क्या कह रहा है एक डायग्राम के हिसाब से। ये है हमारी प्यारी पृथ्वी और ये है हमारी प्राइम मेरिडियन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि यहां पर 0 डिग्री पर अभी 2 पीएम का समय हुआ है, तो 60 डिग्री वेस्ट पर क्या समय होगा। अब अगर आप ध्यान से देखें तो जो ये हमारी प्राइम मेरिडियन है ये हमारी पृथ्वी को इक्वल टू पार्ट्स में डिवाइड करती है बीच से, ठीक है। ये साइड हो जाती है ईस्ट और ये हो जाएगी वेस्ट, यानी कि ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर, या फिर पूर्वी गोलार्ध या फिर पश्चिमी गोलार्ध। समझ में आ गई बात? बहुत बढ़िया। इसका मतलब ये कहीं ना कहीं अगर वेस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये यहाँ पे कहीं पॉइंट होगा, यहाँ तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो ये वेस्टर्न साइड पे ही पॉइंट होगा कोई। तो चलिए अब हम उसको देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ की बात कर रहे हैं, ये है 60 डिग्री वेस्ट, ठीक है, हमारी प्राइम मेरिडियन के रिस्पेक्ट में। अब अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में 24 आवर्स में 360 डिग्री रोटेट कर जाती है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। इसका मतलब अगर हम डिवाइड करें तो 1 आवर में ये होगा 15 डिग्रीज। आप इजीली इसको काट के भी दे सकते हैं, मैंने शॉर्ट में आपको बता दिया। एक घंटे बराबर में 15 डिग्री। तो अब अगर मेरे को 60 डिग्री निकालना है तो मैं सिंपल यहां पर 4 से गुणा कर दूंगा और यहां पर भी 4 से गुणा कर दूंगा, तो यहां पर समय निकल के आएगा 4 आवर्स is equal to 60 degrees. यहां तक क्लियर है? यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। मैं आपको इसको दोबारा बता देता हूं। हमने क्या किया, हमें पता है 24 घंटे में पृथ्वी एक पूरा चक्कर अपने अक्ष पर कंप्लीट कर लेती है, यानी कि 360 डिग्री घूम जाती है, ठीक है। इसका मतलब एक घंटे में 15 डिग्री घूमती होगी, यानी कि 360 बटे में 24, 12 दूनी 24, 12 तीन 36 और 2 से 15 बार जाएगा 30, ठीक है। यहां तक क्लियर है।
अब मुझे करना है 60 डिग्री निकालना है कि 60 डिग्री में कितने समय में घूमेगी, यानी कि 60 डिग्री पृथ्वी को कितना समय लगेगा घूमने में। तो मैंने यहां पर क्या किया, 15 चौके 60 और इधर यहां पर भी 4 से गुणा कर दिया, ठीक है। अब ये इक्वल हो गए, यानी कि 4 घंटे में पृथ्वी 60 डिग्री घूम जाएगी, यानी घूम जाती है। यहां तक बात क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब ये कह रहा है कि वेस्ट, यानी कि यहां कहीं पे, ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा है, तो वहां पर समय की बात कर रहा है। हमें समय पता लग गया 4 घंटे, लेकिन ये समय रिस्पेक्ट कर रहा है, ये प्राइम मेरिडियन ये है हमारी, जहां पर 2 बजे 2 पीएम, एएम और पीएम का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। इन क्वेश्चंस में बहुत छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती है, इसी वजह से एएम और पीएम का बहुत ज्यादा ध्यान रखना। अब आप मेरे को एक बात बताओ, अगर यहाँ पर 2 बजे हैं और मुझे यहां से पीछे का समय बताना है, 4 घंटे पीछे का, समझ रहे हो, तो कितने बजे होंगे? सिंपल सी बात है, 10 बजे होंगे, ठीक है, 10 बजे होंगे ना भैया। अगर यहाँ पर 2 बजे हैं हमारी प्राइम मेरिडियन पे और हमें वेस्ट में समय बताना है, यानी कि उसके पीछे, तो समय तो पीछे चला जाएगा 4 घंटे, ठीक है, तो वहां पर बज रहे होंगे 10 AM। क्यों बज रहे होंगे 10 AM? क्योंकि यहाँ पर PM है, यानी कि अगर दोपहर बाद में हुई तो उससे पहले तो सुबह ही होगी ना। तो इस तरीके से आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि ईस्ट और वेस्ट, ये हमेशा आपको क्वेश्चन में दिया होगा कि किस हेमिस्फीयर की बात हो रही है, या फिर आपको ये पूछ लेगा कि अगर ग्रीनविच में अभी दोपहर के 2 बजे हैं, ठीक है, तो आपसे पूछ लेगा कि भैया 4 घंटे प्लस, यानी कि अगर मैं यहीं पे बता दूं आपको 4 घंटे प्लस पे कितना डिग्री होगा या उस स्थान की क्या डिग्री होगी लॉन्गिट्यूड में, या फिर आपसे पूछ लेगा minus four hours, minus four hours पर क्या डिग्री होगी। तो आपको सिंपल ये पता होना चाहिए कि 24 घंटे बराबर में होते हैं भैया 360 डिग्री। इससे आप बहुत आसान से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे। और जब आप खुद से सवाल करोगे, खुद से क्वेश्चंस करके देखोगे, आपको बहुत अच्छे से क्वेश्चंस अटेम्प्ट होंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर है, ये क्वेश्चन एकदम क्लियर है। ईस्ट और वेस्ट का डिफरेंस पता चल गया। सबसे पहले हमें एक गोला बनाना है, क्वेश्चन आते ही हमें गोला बनाना है, ये प्राइम मेरिडियन, उसके बाद पूछेगा ईस्ट या वेस्ट, जो भी पूछ रहा है, इसका मतलब हमें वेस्ट का यहाँ का बताना है समय, यानी कि समय 100% पीछे का ही होगा। अगर वो कहता 60 डिग्री ईस्ट, अगर 60 डिग्री ईस्ट बोलता तो हमको यहाँ का यानी कि आगे का समय बताना होता, यानी वहां पर बच जाते 6 PM, ठीक है, 4 घंटे आगे। इस तरीके से क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं होमवर्क का।
ये क्वेश्चन कह रहा है if it is 6 AM in the Greenwich then what is the time at 30 degree east. यहां पर बात हो रही है ईस्ट की, समझ में आया? तो हमने क्या सीखा था, सबसे पहले हम गोला बनाएंगे, ये हमारी प्यारी प्राइम मेरिडियन, ठीक है, यानी कि मानक समय रेखा। यहां पर ये बोल रहे हैं भैया कि यहां पर 6 बजे हैं सुबह के। ये हमसे पूछ रहे हैं कि 30 डिग्री ईस्ट में इस समय क्या समय हो रहा होगा। ईस्ट का मतलब यहां की बात हो रही है, ठीक है, इतना क्लियर है यहां तक, बहुत बढ़िया। और हमें पता है भैया कि एक घंटा बराबर में होता है हमारा 15 डिग्रीज, तो 30 डिग्रीज बराबर में होगा हमारा 2 आवर्स। समझ में आया? बहुत बढ़िया। अब अगर दो घंटे की बात हो रही है, यानी कि दो घंटे का डिफरेंस है ग्रीनविच के समय में और जिस स्थान की समय बात करिए वहां का, लेकिन ये कहां होगा, दो घंटे आगे होगा ग्रीनविच से या दो घंटे पीछे होगा? बहुत अच्छे, दो घंटे आगे होगा। क्यों आगे होगा? क्योंकि अभी हमने पढ़ा है ईस्ट और वेस्ट में क्या डिफरेंस होता है, या फिर या तो बोल देगा प्लस टू आवर्स यानी कि ईस्टर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा है, या फिर बोल देगा माइनस टू आवर्स यानी कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा है। तो यहां पर समय होगा थर्टी डिग्री ईस्ट पर six A M plus two hours. समझ में आया? प्लस क्यों लगाए? क्योंकि ईस्ट में है। तो यहां पर बज रहे होंगे सुबह के आठ। क्लियर है यहां तक? बहुत बढ़िया। अब आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट कह रहा है यहां पर, भारत की मानक समय रेखा या फिर Indian Standard Time line साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड है, जो प्रयागराज के नजदीक मिर्जापुर से गुजरती है। यहां तक बात क्लियर है? बहुत बढ़िया। प्रयागराज यानी कि उत्तर प्रदेश से बात हो रही है। और अगर आपको मैं फिगर दिखाऊं तो ये हमारी prime meridian Indian standard timeline साढ़े बयासी डिग्री। अब हम इसको थोड़ा समझते हैं, कोशिश करते हैं समझने की। सबसे पहले हम समझेंगे बयासी डिग्री को कि भैया ये क्या है। अब अगर आपको याद हो, हमने डिस्कस किया था one hour is equal to fifteen degree, ठीक है। और यहां पर अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं फिफ्टीन से, तो मतलब लगभग आसपास में पंद्रह पंजे पिचहत्तर, ठीक है। अब ये पांच क्या है? ये आवर्स है, यानी कि हमारा जो समय है ये लगभग साढ़े पांच घंटे आगे है ग्रीनविच के प्राइम मेरिडियन टाइम से।
ठीक है, तो आपको पता होगा, रटने की जरूरत नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि ये क्यों आया, ऐसा क्यों है, जिससे कि आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप कुछ भूल भी जाते हो आपको इजी कैलकुलेशन पता होगा, जिससे आप और भी क्वेश्चंस कर पाओगे सेम रिलेटेड। अब हमें पता चल गया कि भैया भारत की मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड से गुजरती है, जो मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से गुजरती है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ग्रीनविच के समय से भारत का समय लगभग साढ़े पांच घंटे आगे है। आगे क्यों है? ईस्ट में है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है। समझ में आई बात? अगर आप इसको मैं एक छोटे से फिगर से आपको समझाऊं तो आप ये मान के चलो, ये हमारी प्यारी पृथ्वी, ये है हमारा प्राइम मेरिडियन, और यहां पर कहीं है हमारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर में प्यारा भारत, क्योंकि ये लंदन यूरोप में है ग्रीनविच, ठीक है, तो उसके ईस्टर्न पार्ट में ही है साउथ ईस्ट एशिया में। समझ में आ गई बात? बेसिक सी बात थी, बहुत अच्छी है, ठीक है। अब अगर आपको ये याद नहीं होती है तो आपको एक मैं छोटी सी ट्रिक शेयर करना चाहूंगा। आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, कालीन भैया का ट्रक नंबर बयासी बारह मिर्जापुर में चलता है, ठीक है। आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, बाकी कोई भी ट्रिक आप बनाना चाहे बना सकते हैं। सेकंड पॉइंट हम यहाँ पे देखते हैं, रशिया ने 11 स्टैंडर्ड टाइम जोन अपनाए हैं। अब रशिया ने 11 स्टैंडर्ड टाइम जोन क्यों अपनाए हैं जबकि भारत का एक ही है? इसकी एक सबसे बड़ी वजह है कि अगर आप इस मैप में देखो यहां पर, ठीक है, इस मैप में अगर आप देखो तो आपको ये पार्ट लगभग रशिया का मिलेगा। अब क्योंकि देखो ये कितना वाइड है, कितना चौड़ा है, अगर हम मान के चलते हैं कि अब इन्होंने एक ये प्राइम मेरिडियन अपनी मान ली अपने देश की, तो यहां से यहां के समय में और यहां से इस पॉइंट के समय में बहुत ज्यादा फर्क आ जाएगा। समझ रहे हो? मतलब कि यहाँ पे सूर्योदय हो गए और यहाँ पर लोग सो रहे हैं, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने अपने 11 टाइम जोन माने हैं। और आपने कभी सुना भी होगा, जहां तक मेरे को पता है कि अरुणाचल प्रदेश में भारत में सबसे पहले सूर्योदय होता है, और जबकि गुजरात के इस भाग में सूर्योदय लगभग 2 घंटे बाद होता है, ठीक है। ये मेन चीज से आपको पता होना चाहिए, एनसीईआरटी में दी गई है। आगे चलते हैं। तीसरा पॉइंट कहता है एक एक घंटे के डिफरेंस पर अर्थ पर यानी ग्लोब पर कुल 24 स्टैंडर्ड टाइम जोन है। अब इसका क्या मतलब है कि 24 स्टैंडर्ड टाइम जोन है, इसको हम देखते हैं क्या कहना चाह रहे हैं।
अब अगर आप इस इमेज में देखो, इस वाली इमेज में, ये हमने ग्लोब के जितने भी हमारी लॉन्गिट्यूड से उनको हमने प्लेन पर ले लिया, यानी कि एक सपाट सतह पर ले लिया है। अब 24 स्टैंडर्ड टाइम जोन का मतलब क्या है, एक एक घंटे का मतलब क्या है? हमें पता है कि भैया एक घंटे में कितने डिग्री होते हैं? बहुत बढ़िया, 15 डिग्री होते हैं। ठीक है, अब 24 स्टैंडर्ड टाइम जोन का मतलब क्या है कि 15 टाइम जोन्स होंगे जो कि एक एक घंटे की डिफरेंस पे होंगे। टोटल हमारा होता है 360 डिग्री पृथ्वी का रोटेशन। अब अगर मैं इसको 15 डिग्री से डिवाइड कर दूं, 15 डिग्री का मेरा मतलब क्या है, एक घंटा। ठीक है, तो मेरे को पता चल जाएगा कुल कितने टाइम जोन है। समझ में आ रही बात? 15 दूनी 30, 15 चौके 60। ठीक है, तो 24 स्टैंडर्ड टाइम जोन है। इससे आपको याद रहेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि ऐसा क्यों है। यहां तक बात क्लियर है? बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। पहला पॉइंट कह रहा है यहां पर, वो सर्कुलर लाइन जो पृथ्वी पर दिन एवं रात को अलग अलग करती है उसे सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन या प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। अब इसका मतलब क्या है, आप इस इमेज में देखेंगे, ये हमारा प्यारा सूरज, इसकी रेज इस तरीके से पड़ती है पृथ्वी पर। क्योंकि पृथ्वी अपने अक्षों पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है तो ऐसे प्रतीत होती है। ये है हमारा नॉर्थ पोल, ये है हमारा साउथ पोल। ठीक है, अब अगर आप देखो तो ये जो लाइन देख रहे हो, जो काले भाग यानी कि रात को और दिन को अलग कर रही है, इस लाइन को हम बोलते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। यानी कि जो सर्कल, पृथ्वी एक गोला है तो उस पर ये सर्कल बना हुआ है जहां पर सूर्य के प्रकाश पड़ रहा है और पीछे रात का समय है, क्योंकि वो अभी घूमकर आगे नहीं आया। तो इसी सर्कल को हम बोलते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। ठीक है, समझ में आ गया? बहुत बढ़िया, नेक्स्ट चलते हैं। पृथ्वी को अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमने में 24 घंटे का समय लगता है लगभग। इसे अर्थ डे कहा जाता है। अब आपको क्लियर हो गया कि हमें 24 घंटे में 360 डिग्री घूम जाती है पृथ्वी अपने अक्ष पर, और इसी को अर्थ डे कहा जाता है। ठीक है, ये बात क्लियर है। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा के आए आपको ये याद रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं। ऋतुओं यानी सीजन्स जैसे गर्मी, सर्दी, वसंत, पतझड़ इत्यादि में परिवर्तन होता है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की बदलती स्थिति के कारण।
दो गतियां होती है पृथ्वी की। पृथ्वी एक गति करती है अपने अक्ष पर, ठीक है, जिसमें कि वो 24 घंटे में 360 डिग्री घूम जाती है। दूसरी पृथ्वी की गति होती है सूर्य के चारों ओर। यानी आप इसको इजी लैंग्वेज में अगर समझो तो हम कह सकते हैं कि पृथ्वी घूमते घूमते सूर्य के चारों ओर घूम रही है, यानी कि अपने अक्ष पर भी घूम रही है और सूर्य के चारों ओर भी घूम रही है। क्लियर है बात? और इसी कारण अब अगर मैं आपसे पूछूं, मान लीजिए पृथ्वी की जो कक्षा है वो इतनी गोल भी नहीं है, लगभग इस प्रकार से है, ठीक है। अब अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमे तो क्या शाम को मान लीजिए पतझड़ का समय है तो क्या सुबह सर्दियां पड़ जाएंगी? नहीं। तो आपको इसी से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि पृथ्वी पर सीजन्स का परिवर्तन सूर्य के चारों ओर उसकी बदलती स्थिति के कारण होता है। जब यहाँ पर पृथ्वी होगी तो अलग मौसम होगा, इधर अलग होगा, इधर अलग होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब आप कमेंट करके मुझे बताएंगे इन दोनों गतियों को ध्यान में रखते हुए कि पृथ्वी पर दिन और रात किस कारण होते हैं, ठीक है, यह आप बताएंगे। अब नेक्स्ट चलते हैं। पहला पॉइंट कह रहा है जब उत्तर ध्रुव या फिर नॉर्थ पोल सूर्य की ओर झुका होता है तब वहां लगभग छह महीने तक दिन रहता है, और जब पृथ्वी की ऐसी पोजीशन होगी तो उत्तरी गोलार्ध यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ग्रीष्म ऋतु या फिर समर सीजन रहता है, और इस क्षेत्र में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है। इसी स्थिति को उत्तर अयनांत या समर सॉल्स्टाइस कहते हैं। अब आप इसको लाइन वाइज समझिए, ठीक है, तब अच्छे से समझ में आएगा। पहली लाइन कहती है जब उत्तर ध्रुव या नॉर्थ पोल सूर्य की ओर झुका होता है तब वहां लगभग छह महीने तक दिन रहता है। अब देखिए, सबसे पहली बात तो पृथ्वी अपने अक्ष पर, इसमें देखिए इस इमेज में, अपने अक्ष पर इस तरीके से झुकी हुई है। और ध्यान देना, ये घूम तो रही है, ऐसे ऐसे घूमती हुई जा रही है, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि ये अगर इधर को झुकी है तो इस तरफ से झुक जाएगी। ये तो इसी तरफ को झुकी है ना, तो ये तो इसी तरीके से रोटेट करती रहेगी हमेशा, जैसा इस इमेज में, ठीक है। तो झुकाव एक ही तरफ होगा, ठीक है, समझ में आया कि झुकाव एक ही तरफ होगा, ऐसा नहीं होगा कि इस तरफ को निकल जाएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और इस तरफ को सदर्न हेमिस्फीयर बन जाएगा, ठीक है, ऐसा कभी नहीं होगा। ये एक ही तरफ को झुकी हुई है, उसी तरफ को हमेशा रहती है। अब ये कह रहा है कि छह महीने तक वहां पर दिन रहता है, कहां पर? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब अगर आप ध्यान से देखो, ठीक है, ध्यान से देखो तो ये हमारा प्यारा नदर्न हेमिस्फीयर, ये है हमारा इक्वेटर और ये पूरा हमारा नदर्न हेमिस्फीयर पड़ता है। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब अगर आप देखो ध्यान से तो सूर्य का जो प्रकाश है यहां पर पड़ रहा है पूरे में, ठीक है, ये घूम के आएगी तो भी इसके नदर्न हेमिस्फीयर में पड़ेगा। इसी तरीके से जब ये यहां पर घूमती हुई आएगी, मतलब कि मार्च 21 से जून 21, तब भी यहां पर उत्तरी गोलार्ध में, यानी कि ये जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ये इक्वेटर से ऊपर वाला पार्ट देख रहे हो, देखो अब आप थोड़ी सी चीज समझो, यहाँ पर ये साउथ पोल है, ठीक है, अब ये देखो आप इसके कितने सारे पार्ट में छाया है और ऊपर के सिर्फ इतने से भाग में छाया है, तो ऊपर तो ज्यादा गर्मी रहेगी ना सदर्न पार्ट के मुकाबले, ठीक है। तो वो यही समझाना चाह रहा है कि मार्च 21 से लगभग सितंबर 21 तक 6 महीने होते हैं लगभग, तो तब तक यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध में ज्यादा सूर्य का प्रकाश पड़ता है, जिस वजह से उत्तरी गोलार्ध में समर सीजन होता है, ठीक है, 6 महीने तक। और इसी समय में यानी कि मार्च 21 से लेकर सितंबर 21 तक जो हमारा दक्षिणी गोलार्ध है, यानी कि जहां पर ज्यादा छाया है, कम प्रकाश पड़ता है, वहां पर विंटर सीजन होगा, ऑब्वियसली बात है, ठीक है, यहां तक क्लियर है चीज, बहुत बढ़िया। और इसी लाइन में आगे कहता है कि ग्रीष्म ऋतु या समर सीजन रहता है और इस क्षेत्र में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है। सबसे छोटी रात तो ऑब्वियसली होगी ही, क्यों? क्योंकि जब आप अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सबसे ज्यादा प्रकाश इस दिन पड़ता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो रात भी उस दिन सबसे छोटी होगी, दिन सबसे लंबा होगा, ठीक है। इसको और डिटेल में हम आगे डिस्कस करेंगे, फिलहाल जो मैंने आपको बताया वो आपको पता होना चाहिए जो आगे काम आएगा, ठीक है। इसी स्थिति को, यानी कि ये जो अभी मैंने आपको कंडीशन बताई है, फिनोमिना बताया है, इस स्थिति को हम उत्तर अयनांत या समर सोल्स्टाइस कहते हैं। यहां तक क्लियर है? बहुत अच्छी बात। कोई चीज समझ में नहीं आई हो तो बैकवर्ड कर लीजिए वीडियो को, आपको इजीली समझ में आ जाएगी। और यहां पर एक फन फैक्ट वाली बात है, क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस का त्योहार गर्मियों में मनाया जाता है? चलिए ठीक है, गर्मियों में मनाया जाता है, बहुत अच्छी बात है। थोड़ा सा आपको इमेज से समझा देता हूं कि क्यों है ऐसा। ये हमारी प्यारी पृथ्वी है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की थोड़ी बहुत आपको स्थिति वैसे पता ही होगी तो वो लगभग सदर्न हेमिस्फीयर में इधर कहीं पड़ता है, ठीक है। मैं आपको बना के दिखाता हूँ, लगभग इधर, मतलब कि एग्जैक्टली इधर नहीं।
भारत के नीचे की तरफ पड़ता है, इस तरफ को अगर पृथ्वी घूम के आएगी। और यहाँ पर दिसंबर का ये समय है 21, यानी कि लगभग क्रिसमस के पास। तो अब अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर सूर्य का प्रकाश दक्षिणी गोलार्ध में, ये हमारा प्यारा दक्षिणी गोलार्ध है, इसमें ज्यादा पड़ रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के मुकाबले। देखा आपने डिफरेंस पता चला? ठीक है, तो इसीलिए क्रिसमस का त्योहार ऑस्ट्रेलिया में गर्मियों में मनाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, यहां पर पॉइंट कह रहा है जब 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल सूर्य की ओर होता है, जिस कारण दक्षिणी गोलार्ध या सदर्न हेमिस्फीयर में सूर्य का प्रकाश ज्यादा जगह पड़ता है, ज्यादा क्षेत्रफल पर पड़ता है, जिससे इस क्षेत्र में 22 दिसंबर को सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की इस पोजीशन को दक्षिणी अयनांत या विंटर सोल्स्टाइस कहते हैं। अब आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको इमेजेस के थ्रू समझना है और जानना है कि ऐसा क्यों है, लाइन बाय लाइन समझते हैं। पहली लाइन कह रही है 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव, दिसंबर 21 यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग 22 दिसंबर दिया गया है और वही सही माना जाएगा। ये सिर्फ रेफरेंस के लिए लिखा है दिसंबर 21। तो 22 दिसंबर को अब अगर आप देखो दक्षिणी ध्रुव ज्यादा प्रकाश ले रहा है। किस प्रकार से ले रहा है भैया? आप अगर आप देखो तो ये हमारा इक्वेटर, सॉरी थोड़ा ऊपर, ये यहाँ पर ऊपर प्रकाश मिल रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सिर्फ इतने पार्ट को, और नीचे प्रकाश मिल रहा है इतने सारे पार्ट को। ठीक है, समझ में आई बात, डिफरेंस पता चला? तो इस वजह से इस दिन सदर्न हेमिस्फीयर में सबसे लंबा दिन 22 दिसंबर को और उसी दिन सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की इस पोजीशन को <clears throat> माफी चाहूंगा दक्षिणी अयनांत या विंटर सोल्स्टाइस कहते हैं। यहां तक क्लियर है? एकदम इजी था, आपको समझ में आया होगा। जून 21 का मैंने आपको बता दिया फिनोमेना क्या है। उत्तरी गोलार्ध में ज्यादा प्रकाश पड़ रहा है जून 21 के समय, तो वहां पर सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और उसको हम बोलते हैं उत्तरी अयनांत या फिर समर सोल्स्टाइस। ठीक है, यहां तक क्लियर। और दक्षिण का भी मैंने आपको बता दिया, बहुत अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है क्योंकि 21 मार्च और 23 सितंबर को पृथ्वी का कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता या फिर सूर्य की ओर नहीं होता, इसलिए इस दिन पृथ्वी पर सभी जगह दिन और रात समान होते हैं, इक्वल होते हैं। इस फिनोमिना को या घटना को इक्विनॉक्स या विषुव कहते हैं। अब इसको समझिए आप इमेजेस के थ्रू। हमारे पास कहां पर है भैया, ये है कि मार्च 21, ये हैगा सितंबर 21। ठीक है, यहां तक क्लियर है।
अब ये कहना है कि कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता या फिर सूर्य की ओर नहीं होता। क्या ये सच बात है? देखते हैं। अब यहां पर तो आप देख पा रहे हो, ये तो हमारा हमारा उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है। उत्तरी ध्रुव कुछ झुका हुआ है अपने अक्ष पर, तो जब वो इस पोजीशन में होता है तब तो वो सूर्य की ओर झुका हुआ लगता है, ठीक है। लेकिन जब इस तरफ आता है दिसंबर 21 के समय, तो हमें दक्षिणी ध्रुव पर ज्यादा प्रकाश मिलता है क्योंकि दक्षिणी ध्रुव ज्यादा एक्सपोज होता है सूर्य की तरफ, ठीक है। लेकिन जब यही स्थिति पृथ्वी घूमती हुई इधर आएगी तो ना तो ये उत्तरी ध्रुव सूर्य की ओर होगा, ना ही दक्षिणी ध्रुव सूर्य की ओर होगा। इसी प्रकार से सितंबर 21 को भी होता है कि ना तो उत्तरी ध्रुव सूर्य की ओर होता है ज्यादा, ना ही दक्षिणी ध्रुव। तो इक्वल मात्रा में यानी कि समान मात्रा में प्रकाश पड़ता है हमारे उत्तरी ध्रुव पर और दक्षिणी ध्रुव पर, और इसी तरीके से समान मात्रा में रात होती है और उसी मात्रा में दिन भी होता है, दोनों तरफ, दोनों हेमिस्फीयर में, ठीक है। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए, और क्यों होता है ऐसा आपको पता चल चुका, ठीक है। तो हमें पता लग गया कि 21 मार्च और 23 सितंबर को पृथ्वी का कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता, इसलिए इस फिनोमेना को इक्विनॉक्स या विषुव कहते हैं, जिस दिन पृथ्वी पर हर जगह दिन और रात समान होते हैं, ठीक है। यहां तक आपको चीज क्लियर है, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, हमारा जो आज का क्वेश्चन है जो आप मुझे बताएंगे कमेंट में। क्वेश्चन कहता है कि मैप को देखकर बताइए कि भारत के किन राज्यों से कर्क रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिसे कहते हैं वो गुजरती है। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपको यहाँ पर स्टेट्स काउंट करके नहीं बताने, क्योंकि ऑब्वियसली वो तो आप इजीली कर लेंगे। आपको मैंने इमेज दे दी, इससे आपको भारत के नक्शे का, मैप का भी अच्छा अंदाजा होगा, राज्यों की स्थिति का पता चलेगा, कौन सा राज्य कहाँ पर है। अब आपको सिर्फ इन राज्यों के नाम बताने हैं जहां से ये रेखा गुजर रही है, हमारी कर्क रेखा, ठीक है। तो आइए आप हमको कमेंट करके बताएंगे। अब चलते हैं आखिरी में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही एजुकेशनल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताएं कोई पॉइंट जो मैं आपको समझा नहीं पाया, उसके लिए मैं आपको जरूर जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। अंत में छोड़कर जाता हूं आपको एक मोटिवेशनल कोट के साथ, देखते हैं वो कोट क्या है। महात्मा गांधी जी ने कहा था, our greatest ability as humans is not to change the world but to change ourselves. इसको आप आत्मसात कीजिए, समझिए, आपके मायने कुछ और हो सकते हैं, मेरे मायने कुछ और हैं। चलता हूं, आपसे अगली वीडियो में मिलता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।